Uh, Hey, what's up everybody, my name is Karan and uh, welcome back to my channel again. My channel name is Exam Tapri. Hopefully आप लोग बहुत बेहतर होंगे, अच्छे होंगे, अपना अपनों का ध्यान रख रहे होंगे। तो चलो जी यार, आज का डिस्कशन मैंने रखा है थोड़ा बहुत छोटा एक वीडियो मैं बना रहा हूँ एक्चुअली। इसमें हुआ क्या है कि आज कुछ बच्चों को V I T की ऑनलाइन टेस्ट में एक प्रॉब्लम का फेस करने का प्रॉब्लम जो फेस की है उस पर एक मैं डिस्कशन आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। साथ ही साथ अगर आपके साथ इस तरीके की प्रॉब्लम आ रही है तो आपको क्या करना है वो भी मैं आप लोगों के साथ डिस्कशन करूंगा, ठीक है जी। तो है क्या कि हुआ क्या है कि कोई स्टूडेंट है, काफ़ी दो तीन स्टूडेंट्स ने मुझे कहा कि आज जब वो पेपर दे रहे थे तो सडनली जो उनका माउस है वो काम करना बंद हो गया। साथ ही साथ उनकी जो वेबसाइट है जिसमें वो पेपर दे रहे थे या जो भी पोर्टल था उसमें भी कुछ प्रॉब्लम्स या लैगिंग का इशू वहाँ पे आने लग गया। तो अब उन बच्चों ने थोड़ी देर तो काफ़ी देर ट्राई किया, पाँच दस मिनट उसमें निकल गए। उसके बाद फिर उन्होंने प्रॉक्टर को बुलाया, प्रॉक्टर या जो भी इन्विजिलेटर था या सेंटर पे, उससे कोऑर्डिनेट किया। और जनरली उन्होंने क्या किया कि पंद्रह बीस मिनट निकलने के बाद उनको बुलाया, फिर पाँच एक मिनट उनको समझाया और उसके बाद ऑलरेडी उनके कम से कम thirty to thirty five minutes का जो लॉस था वो उनको, मुझे लगता है उनके कहे अनुसार कि कम से कम उनको टेन टू ट्वेल्व मार्क्स का उनका डिफ्रेंशिएशन आ सकता था। तो अब इसी के लिए ये वीडियो मैं बना रहा हूँ, थोड़ा सा डिटेल में समझेंगे कि क्या प्रॉब्लम थी, क्या था, क्या सारी चीज़ें थी। तो किस तरीके से अगर आप लोग को करना है कि अगर इंस्टेंटली आप लोग क्या डिसीजंस लेने हैं अगर आपका वीडियो या आपका क्वेश्चन पेपर हो गया लैग, ठीक है जी। तो चलो, तो सिंपल सी बात यह है, हमेशा की तरह बता देता हूँ कि अगर आप लोग हमसे जुड़ना चाहते हैं इंस्टाग्राम के माध्यम से, व्हाट्सएप के माध्यम से आप जुड़ सकते हैं और वहाँ पे जो भी आपकी सहायता हो पाएगी उसके लिए बहुत ही नॉमिनल सा मैंने चार्जेस रखा है। वहाँ पे डिटेल में डिस्कशन करेंगे V I T के सारे कॉलेजेस के बारे में, V I T Vellore, Chennai, Bhopal हो गया, अमरावती हो गया, इसको डिस्कशन में लेंगे। साथ ही साथ हम लोग डिस्कशन करेंगे किस तरीके से आपकी जो रैंक है उस पर बहुत अच्छा कॉलेज आपको मिल सकता है, मतलब जो बेस्ट अपॉर्चुनिटी या बेस्ट पॉसिबिलिटी है आपकी रैंक पे वो किस तरीके से आप वहाँ पे ले सकते हैं। तो मोटा मोटा पूरा डिस्कशन इसी पे रहेगा, तो टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, let's get started. तो होता क्या है कि आज एक बच्चे का पेपर था, बच्चे ने पेपर अटेम्प्ट किया, अटेम्प्ट करने के आधे एक घंटे बाद अचानक से उसकी वेबसाइट हैंग हो गई। वेबसाइट जब हैंग हो गई मतलब तो फिर उसने खुद ट्राई किया, आगे पीछे क्वेश्चंस होना आगे पीछे होना बंद हो गए। बंद होने के बाद सडनली फिर उसका माउस भी चलना बंद हो गया। तो इस चक्कर में उसके पंद्रह से बीस मिनट लॉस हो गया, क्योंकि उसने खुद ही उसको सही करने की सोच ली और सोचा कि मैं खुद ही कर लेता हूँ, कुछ ना कुछ हो जाएगा। तो इस सिचुएशन में आपको करना क्या है, क्योंकि ये प्रॉब्लम आ सकती है, टेक्निकल एरर है, किसी का कोई दोष नहीं है इस पर। तो करना क्या है, आपको इमीडिएटली जो वहाँ पे इन्विजिलेटर है उससे कोऑर्डिनेट करना है, क्योंकि आप इंस्टेंटली अगर उससे कोऑर्डिनेट करेंगे तो इंस्टेंटली वो आपका सॉल्यूशन निकाल देगा। पंद्रह से बीस मिनट अगर आपने लगा दिए उसमें तो कम से कम मैं मान के चल रहा हूँ कि आपके पाँच से सात क्वेश्चन तो डेफिनेटली मिस हो जाएंगे, ठीक है, और उसका खामियाजा फिर आपको भुगतना पड़ेगा। तो इस सिचुएशन में करना क्या कि इमीडिएटली आप जो इन्विजिलेटर है उससे बात कीजिए और उसको बताइए कि इसमें ये प्रॉब्लम आ रही है, और थोड़ा सा सीरियसनेस के साथ उससे बताइए कि ये नहीं कि आप उसको कह रहे हैं कि अरे सर चल नहीं रहा ये वो, उसको बताइए कि सर मेरा बहुत ही क्रूशियल टाइम है वो जा रहा है, और टाइम जो जा रहा है इसकी से मेरी रैंक बहुत पीछे चली जाएगी, तो आप इंस्टेंटली इमीडिएटली या तो मुझे आप एक्स्ट्रा टाइम दीजिए या फिर आप इसको चेंज करवाइए।
अब इसमें दो चीज़ें हो सकती हैं, या तो आपकी सीरियसनेस को देख के आपको थोड़ा सा एडिशनल टाइम वो आपको दे दे, लेकिन एडिशनल टाइम भी आपको मिलेगा नहीं क्योंकि आपका जो पेपर है वो दो घंटे में बंद हो जाएगा। तो इमीडिएटली आपको करना क्या है कि आपको वहाँ पे जो कोऑर्डिनेटर है या काउंसलर है या जो भी वहाँ पे बंदा है उसे आप इमीडिएटली कॉन्टैक्ट कीजिए अगर किसी भी इस तरीके की प्रॉब्लम आप फेस कर रहे हैं। ठीक है, मेरा काम है आपको अवेयर करना ताकि आपका जो अपने जो परफॉर्मेंस जो है वो डेफिनेटली वहाँ पे इंप्रूव हो, इस तरीके का टाइम वेस्ट आपका ना हो। That's all from my side guys, my name is Karan, stay tuned, stay safe, stay blessed, bye bye, जय हिंद, जय Bharat, and as always God bless you all. फिर बता दूं, अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो आप जुड़ सकते हैं इंस्टाग्राम और व्हाट्सएप के माध्यम से, और उसका लिंक आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन से। तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat and God bless you all.